हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल tricky education पर। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मैं दस हज़ार क्वेश्चनों की जो सीरीज़ चला रहा था दोस्तों, उसका मैं आज पार्ट थ्री लेकर आया हूँ। ओके, और मैं आपसे पर डे तीस क्वेश्चन डिस्कस करता हूँ। मैं टू पार्ट्स अपलोड कर चुका हूँ दोस्तों, अगर आपने नहीं देखा हो तो रिकमेंड करूँगा आप उन्हें एक बार ज़रूर देखिए, आपको उनका लिंक इस वीडियो के नीचे मिल जाएगा। नहीं तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो, GK/GS and ten thousands के नाम से यहाँ पर ये बनी हुई है प्लेलिस्ट, वहाँ जाकर चेक कर सकते हो। ओके दोस्तों, मैं आपको बता दूँ, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, जितने मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ दस हज़ार, अगर दोस्तों इतने कर लिए तो पहले डेफिनेटली बात है कि इतने में कोई बच ही नहीं सकता है। ओके, ये आप ही सोच सकते हो, दस हज़ार क्वेश्चन बहुत होते हैं दोस्तों इनकी। तो मैं हर टाइप्स के क्वेश्चन लिए हैं, वो जनरल चाहे साइंस हो दोस्तों, चाहे जनरल नॉलेज हो, चाहे कुछ भी हो, चाहे करेंट्स के भी क्वेश्चन यहाँ मैं लेता हूँ इनकी। ओके, तो मैं आपको पर डे तीस क्वेश्चन डिस्कस कराता हूँ, चाहे वो शिक्षक भर्ती के लिए हो, चाहे SSC railway यानी कोई भी अदर एग्जाम हो। ओके, याद रखना, हाँ सबके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं दोस्तों पहला क्वेश्चन क्या है हमारा। देखिए, क्रोमोसोम की संरचना में कौन कौन भाग लेते हैं? ओके दोस्तों, तो ये कौन लेते हैं? डीएनए एवं प्रोटीन। ओके दोस्तों, याद रखना, क्रोमोसोम की संरचना में कौन कौन भाग लेते हैं? डीएनए एवं प्रोटीन। अगला है, अनुच्छेद सत्रह किस विषय से संबंधित है? तो ये है हमारा अस्पृश्यता का अंत। ओके, किससे संबंधित है हमारा? ये है अस्पृश्यता का अंत से है, अनुच्छेद सत्रह। अगला है, एक किलोग्राम भार के बराबर कितना न्यूटन होता है? ये होता है nine point eight newton. Okay, याद रखना, एक किलोग्राम यानी भार के बराबर कितना न्यूटन होता है? तो ये होता है nine point eight newton. Okay, अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर वैदिक काल के मृदभांडों, ओके, मृद भांडों में किस प्रकार के मृदभांड, ओके, सर्वोपरि वैशिष्ट्य, ओके, सूचक हैं? तो ये हैं चित्रित धूसर मृद भांड। ओके दोस्तों, चित्रित धूसर मृद भांड। ओके, अगला है हमारा मुक्तेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये कई बार रिपीट हो चुका है। मुक्तेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? ये है हमारा भुवनेश्वर में। ओके, अगला है, पृथ्वी का भूमध्य रेखीय व्यास कितना है? ये है बारह हज़ार सात सौ छप्पन किलोमीटर। ओके, याद रखना, हमारा जो पृथ्वी का भूमध्य रेखीय व्यास कितना है? ये है हमारा बारह हज़ार सात सौ छप्पन किलोमीटर। ओके, अगला क्वेश्चन है, मेडोना किसकी चित्रकृति है? ये है हमारे राफेल, जो इटली की रहने वाली थी ना। ओके, राफेल जो कहाँ की थी रहने वाली? ये थी हमारी इटली की। ओके, ये याद रखना, मेडोना जो हमारी का चित्रकृति है, यानी कि वो है हमारी किसकी? राफेल की। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, भारत की किस पंचवर्षीय योजना में राष्ट्रीय आय की वृद्धि दर न्यूनतम रही? ये रही थी हमारी तृतीय जो पंचवर्षीय योजना हुई थी उस समय की। ओके, याद रखना, भारत की किस पंचवर्षीय योजना में राष्ट्रीय आय की वृद्धि दर न्यूनतम रही? ये रही थी तृतीय पंचवर्षीय योजना में। ओके, अगला है, ऋग्वेद में किस अपराध का सबसे अधिक उल्लेख किया गया है? ये किया गया है हमारा पशुओं की चोरी। ओके दोस्तों, इंपॉर्टेंट है, याद रखना। ऋग्वेद में किस अपराध का सबसे अधिक उल्लेख किया गया है? ये किया गया है पशुओं की चोरी। ओके, चलिए आगे देखते हैं। साइलेंट वैली किस राज्य में है? ये तो सभी को पता होगा, केरल में। ओके, इंपॉर्टेंट है और ये सीटेट में पूछा जा चुका है कई बार। ओके, चलिए साइलेंट वैली किस राज्य में स्थित है? ये है हमारा केरल में। ओके, आगे देखते हैं। जब दो इलेक्ट्रॉन एक ही कक्ष में पाए होते हैं या मतलब कक्ष में होते हैं तो उनमें क्या पाया जाता है? इनमें विपरीत चक्रण पाया जाता है। ओके दोस्तों, याद रखना, जब यानी कि एक मिनट देखिए, यानी कि जब दो इलेक्ट्रॉन एक ही कक्ष में होते हैं तो उनमें क्या पाया जाता है दोस्तों? ये पाया जाता है विपरीत चक्रण। ओके, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। आगे देखते हैं, किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता वर्णित है? यह है अनुच्छेद उन्नीस फर्स्ट, या कब बोल सकते हो आप इसे। ओके, आगे देखते हैं, हैजा के जीवाणु की खोज किसने की? ये की थी रॉबर्ट कोच ने। ओके, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। जो हैजा है ना, उसके जीवाणु उसमें होते हैं, उसकी खोज किसने की थी उस? ये की थी हमारी, यानी जिसे कॉलेरा बोलते हैं हैजा को। ओके, इसे की थी रॉबर्ट, यानी कि रॉबर्ट इतना नहीं कि, ओके ध्यान रखना, रॉबर्ट जो हमारे थे ना साइंटिस्ट, रॉबर्ट कोच ने। ओके, आगे देखते हैं, आर्यों का मुख्य व्यवसाय कौन सा था? दोस्तों ये था हमारा कृषि। ओके, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। चलिए आगे देखते हैं, चैत्य किस धर्म के अनुयायियों का पूजा स्थल है? यह है बौद्ध धर्म के। ओके, याद रखना, चैत्य जो होता है किस धर्म के अनुयायियों का पूजा स्थल है? यह है बौद्ध धर्म के। आगे देखते हैं, पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास कितना है? दोस्तों ये पीछे रिपीट हो चुका है क्वेश्चन, नहीं दोबारा, बारह सात सौ चौदह किलोमीटर। ओके, आगे देखते हैं, महिलाओं की ओलंपिक में भागीदारी सबसे पहले किस वर्ष हुई? दोस्तों ये हुई थी सन उन्नीस सौ ईस्वी में। ओके, याद रखना, फर्स्ट टाइम जो महिलाएं यानी सम्मिलित हुई थी वो कब हुई थी उनकी? सन उन्नीस सौ ईस्वी में। ओके, आगे देखते हैं, योजना अवकाश के कारण कौन सी पंचवर्षीय योजना देर से प्रारंभ हुई? ये हुई थी हमारी चतुर्थ, यानी कि जो चतुर्थी पंचवर्षीय योजना थी वो हमारी देर से प्रारंभ हुई थी। ओके, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। चलिए आगे देखते हैं, पुलकेशन द्वितीय ने हर्षवर्धन को पराजित कर कौन सी उपाधि धारण की? दोस्तों ये की थी हमारी परमेश्वर की। ओके, याद रखना, जो पुलकेशन द्वितीय ने हर्षवर्धन को पराजित किया था तो कौन सी उपाधि धारण की थी? ये की थी परमेश्वर की उपाधि। आगे देखते हैं, बौद्धों का तामो मठ किस राज्य में है? बौद्धों का तामो मठ किस राज्य में है दोस्तों? ये है हमारा हिमाचल प्रदेश में। ओके, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। बौद्धों का तामो मठ किस राज्य में स्थित है? ये है हमारा हिमाचल प्रदेश में। चलिए आगे देखते हैं, किसके अभाव में बर्फ पर चलना कठिन होता है? दोस्तों घर्षण के अभाव में, बिल्कुल उसमें होता है हमेशा घर्षण नहीं लग पाता है क्योंकि इतनी जो हमारी फिसलिंग होती है वो मान सकते हो, चिकनाहट होती है। ओके, याद रखना, किसके अभाव में बर्फ पर चलना कठिन होता है? घर्षण के अभाव में। ओके, चलिए आगे देखते हैं, किस राष्ट्रपति की मृत्यु सर्वप्रथम अपने कार्यकाल में हो गई थी? दोस्तों ये हुई थी डॉक्टर जाकिर हुसैन की। ओके, याद रखना।
किस राष्ट्रपति की मृत्यु सर्वप्रथम अपने कार्यकाल में हो गई थी? डॉक्टर जाकिर हुसैन। चलिए आगे देखते हैं, किनका सामान्य नाम न्यूक्लियॉन है? दोस्तों यह है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का, इंपॉर्टेंट है, याद रखना। ओके दोस्तों, यानी कि किसका सा, किनका सामान्य नाम न्यूक्लियॉन है? दोस्तों ये है हमारा प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का। आगे देखते हैं, किसने सत्याश्रय और श्री पृथ्वी वल्लभ उपाधियां धारण की? दोस्तों ये की थी पुलकेशन द्वितीय ने। ओके, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना दोस्तों। ओके, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। चलिए आगे देखते हैं हम। देखिए किसने लिखा निज भाषा उन्नति है, ओके उन्नति है सब उन्नति को मूल, ये लिखा था भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने। ओके, याद रखना दोस्तों, यानी कि तो किसने लिखा निज भाषा उन्नति है अह स उन्नति को मूल, तो ये भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने लिखा था। आगे है पृथ्वी की किस परत का निर्माण सिलिका एवं एल्युमिनियम से हुआ है? दोस्तों ये भूपर्पटी, वो क्रस्ट बोलते हैं चोटी को। पृथ्वी की किस परत का, यानी कि जो हमारी भूपर्पटी होती है क्रस्ट का, चोटी का जो निर्माण हुआ है वो हुआ है हमारा सिलिका एवं एल्युमिनियम से। ओके, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। आगे देखते हैं, मानव शरीर का सबसे व्यस्त अंग कौन सा है? दोस्तों ये है हमारा हृदय। ओके, याद रखना, ध्यान रखना दोस्तों, मानव का जो सबसे शरीर का व्यस्त अंग है वो है हमारा हृदय। आगे देखते हैं, भारतीय निर्यात की तीव्र प्रसारण में सहयोग देने वाला एक मुख्य कारक क्या है? दोस्तों यह है निर्यात का विविधीकरण। ओके, याद रखना, भारतीय जो निर्यात आयात निर्यात जानते हो, एक्सपोर्ट इंपोर्ट बोलते हैं। ओके, याद रखना, तो क्या है निर्यात का विविधीकरण। आगे देखते हैं, बादामी या वातापी के चालुक्य वंश का सर्वाधिक महान राजा कौन था? दोस्तों ये भी हमारा कौन थे? पुलकेशिन द्वितीय। ओके, एक चीज़ और इन पर तुम्हें यहाँ ध्यान रखनी है इनको। ओके, कि जिन्हें जो सत्याश्रय और श्री पृथ्वी वल्लभ उपाधि धारण भी नहीं थी हमें किसको? पुलकेशिन द्वितीय को। ओके, याद रखना। लास्ट क्वेश्चन है हमारा, अबलो नसानी अवन नसहो पद तुलसीदास की किस कृति में मिलती है? यह है विनय पत्रिका में। ओके दोस्तों, ये हमारी जो कृतियाँ हैं वो किसमें मिलती हैं तुलसीदास की? ये मिलती है हमारी विनय पत्रिका में। ओके दोस्तों, दोस्तों तो बस आज के लिए बस इतना ही। अगर दोस्तों तो मैं आपको अगर वीडियो अच्छा लगे तो मुझे कमेंट्स करके जरूर बताना, और इसमें अगर कुछ और मैं कमियां मालूम पड़े तो मुझे बताइए, इससे मैं सुधार कर सकूं। ओके, हाँ ऐसे एक्सप्लेन कीजिए, और मैं आपको यही कहूँगा कि आप दो तीन बार रिपीट कीजिए, इससे आपके माइंड में फीड हो जाए, अच्छे से रट जाए, बस रटना ही आपको पता है ये चीज़ें। ओके, तो बस आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।